What if you fail to get admission in MBBS? अगर आप MBBS में एडमिशन लेने से फेल हो जाते हैं तो क्या करें? तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप MBBS का गवर्नमेंट कॉलेज नहीं पा रहे हैं तो क्या करें। अगर आप नीट का एग्ज़ाम दिए हैं और आपका इतना नंबर नहीं आ रहा है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, तो आपके पास दो ऑप्शन है। पहला है कि आप फिर से ड्रॉप ले लें और दूसरा है कि आप किसी कॉलेज में एडमिशन ले लें। अगर आप ड्रॉप लेते हैं तो आपको इतना पता होना चाहिए कि आपका जो नंबर है वो क्लोज टू 600 होना चाहिए, तभी आप ड्रॉप लीजिए, अदरवाइज मत लीजिए। अगर आप एडमिशन ले रहे हैं तो आपके पास दो ऑप्शन है। पहला कि आप MBBS में ही एडमिशन ले लो और दूसरा है कि MBBS ke alwa और भी जो कोर्स हैं उसमें एडमिशन ले लो। अगर आप MBBS में एडमिशन लेते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन होता है। पहला कि प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लो, दूसरा है कि आप अदर देन इंडिया किसी भी कंट्री में एडमिशन ले लो। प्राइवेट कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं और MBBS करना चाहते हैं तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा फीस लगता है, लगभग 1 करोड़ रुपए लग जाता है। तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए। अगर आपके पास इतने पैसे नहीं हैं, लगभग आपके पास 30 से 40 लाख रुपए हैं, तो आप दूसरे कंट्री से MBBS कर सकते हैं जहां पर फीस कम हो, जैसे कि चाइना, रसिया, इन जगह से आप MBBS कर सकते हैं। अगर आपके पास इतने भी रुपए नहीं हैं तो आप और भी कुछ कोर्स कर सकते हैं जिससे कि आपको अच्छा खासा पैकेज मिल जाएगा। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप MBBS किसी भी कंडीशन में नहीं कर पा रहे हैं, ना तो इंडिया से ना तो फॉरेन से, तो आपके पास कौन-कौन से ऐसे ऑप्शन हैं जिनसे कि आप आसानी से 1 लाख रुपए तक पर मंथ कमा सकते हैं। Career opportunity other than MBBS। MBBS ke alwa अगर आप देखते होंगे तो आसपास में आपको कई तरह के डॉक्टर मिलते होंगे, जैसे कि सबसे जो टॉप पे आता है वो आते हैं BDS, फिर आता है BAMS, BHMS, BUMS, veterinary, agriculture, nursing और B.Pharma जैसे कोर्सेज आते हैं। अगर आप MBBS नहीं कर पाते हैं तो आप इन कोर्स को कर सकते हैं और इजली काफ़ी पैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को समरी बता देता हूँ इन कोर्सों का, और इस पे मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं डिटेल्ड वीडियो। MBBS के बाद अगर किसी कोर्स की वैल्यू की जाती है सबसे ज़्यादा वो है BDS, लेकिन इस समय इस मार्क ये जो मार्केट है ये पूरा सैचुरेटेड है, मतलब कि यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत कम है।
इसके बाद है BAMS। आज के टाइम पे आपको पता ही होगा कि लोग ज़्यादातर आयुर्वेद की तरफ जा रहे हैं, तो इसलिए जो डिमांड है वो आयुर्वेदिक डॉक्टर का काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। इसके बाद है BHMS। इसमें भी नॉर्मल ही मार्केट है। अगर आप होम्योपैथिक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। इसके बाद है BUMS। इसको करने के बाद आप यूनानी डॉक्टर बनेंगे और इसमें भी ज़्यादा स्कोप नहीं है, लेकिन आप इसको कर सकते हैं और आपके नाम के आगे डॉक्टर लग जाएगा। ये सारे कोर्स थे जिनसे आप ह्यूमन डॉक्टर बन सकते थे। अगर आप वेटनरी डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको VVSC का कोर्स करना पड़ेगा और इसे करने के बाद आप जानवर के डॉक्टर बन जाएंगे। इस समय इस कोर्स का काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है क्योंकि आज के टाइम पे लोग पेट एनिमल को काफ़ी ज़्यादा पालते हैं और इस जितना ज़्यादा पेट एनिमल को पाल रहे हैं उतना ज़्यादा उनका ट्रीटमेंट और वो परेशान होंगे तो उनको डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए अगर आप वेटनरी डॉक्टर बनते हैं तो आप काफ़ी ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। इन कोर्स के अलावा आप एग्रीकल्चर, नर्सिंग, B.Pharm जैसे कोर्स को कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल में इन वीडियो के बारे में जानना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। सारे कोर्स के बारे में मैं डिटेल में वीडियो बना रखा हूँ। और परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है कि MBBS में एडमिशन नहीं हुआ तो क्या करूँगा, मैं बर्बाद हो गया, कुछ नहीं होता। और कोर्स कर सकते हो और आ, और आसानी से लगभग 1 लाख रुपए से भी ज़्यादा कमा सकते हो। वो आपके हार्ड वर्क और नॉलेज पे डिपेंड करता है। So thank you for watching.